अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का, और आप देखना शुरू कर चुके हैं द डिबेट। बहनों भाइयों, इस देश में अब दो राजनीतिक गठबंधन आमने सामने हैं, एनडीए एंड इंडिया अलायंस। इन दोनों की राजनीतिक ताकत कहाँ है? इन दोनों की राजनीति की ताकत का कंपैरिजन आप UTTAR PRADESH में करें। 80 सीटों वाला प्रदेश, सर्वाधिक सीटों वाला प्रदेश, और जिसको भी राजनीतिक ताकत मिलनी है वो UTTAR PRADESH से ही मिलती है, यूपी से ही वो ताकत प्राप्त होती है। तो क्या UTTAR PRADESH में एनडीए हावी है या इंडिया हावी है? अगर 2019 और 22 के परिणाम देखें तो अभी तो एनडीए हावी है, तो इंडिया क्या करेगा? हमारी परिचर्चा का मुख्य केंद्र बिंदु यही है। बहनों भाइयों, जब दो बड़े अलायंस इस देश में तैयार हो गए हों, मुकाबला आमने सामने का हो, वर्टिकल डिवीजन हो चुका हो राजनीति का, उस दौर में UTTAR PRADESH सबसे अहम राजनीतिक राज्य है और यूपी की ही ताकत से दिल्ली की गद्दी मिलने जा रही, कोई संदेह नहीं है इस बात पे। UTTAR PRADESH में 2014 के चुनाव के बाद से तस्वीर पूरी तरह बदल चुकी है। UTTAR PRADESH की राजनीतिक फिजा भी बदल चुकी है। क्या है UTTAR PRADESH में? एनडीए हावी है या इंडिया हावी है? बहन भाइयों, राजनीतिक समीकरण के हिसाब से 2014, 2017, 2019, 2022 एनडीए का UTTAR PRADESH में कब्जा है। बहुत तगड़ा बोलबाला है। Number of MLAs, number of member of parliaments, Rajya Sabha के सदस्य, नगर पालिका के चुनाव या जिला पंचायत के चुनाव, एनडीए अलायंस और उसमें भी भारतीय जनता पार्टी की ताकत कोई बड़ी चुनौती अब तक कोई प्रस्तुत नहीं हुई है। तो जो लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं कि इंडिया अलायंस क्या ताकत पैदा करेगा और क्या बीजेपी का मुकाबला करेगा, आज हमारी परिचर्चा इसी बात पर होगी। इंडिया अलायंस क्या है और UTTAR PRADESH में इस अलायंस का बहनों भाइयों भविष्य क्या है?
इसकी सम्यक होकर इसकी, इसको जांचना चाहिए और इसकी राजनीति को भी समझना चाहिए। हम मुद्दों के अलावा पहले इस विषय पर बात कर लें कि कौन किसके साथ खड़ा है और किसकी क्या राजनीतिक ताकत है। बीजेपी यूपी में Samajwadi party के 2022 वाले फार्मूले पे काम कर रही है। कैसे? सपा ने भी 2022 में सभी छोटे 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 दलों को इकट्ठा करके एक अलायंस तैयार किया, बीजेपी से लड़ने गए, हार गए, लेकिन Samajwadi party की ताकत बढ़ गई। कैसे? राजनीतिक रूप से नंबर ऑफ एमएलएज भी बढ़े, वोट शेयर भी बढ़ा। 36% Samajwadi party के इतिहास में कभी उसे वोट नहीं मिला होगा जो मिला, लेकिन बीजेपी की ताकत को चैलेंज नहीं किया जा सका। अब बीजेपी का यह मानना है कि जहां जहां कोर कसर रह गई, 2022 में गिरते पड़ते किसी तरह Samajwadi party को हरा ही दिए, दोबारा सत्ता में भी आ गए, तो व्हाट नेक्स्ट? गलतियां कहाँ हुई थी? गलतियां हुई थी कि राजभर का साथ छूट गया था, महान दल वालों का साथ छूट गया था, छोटी छोटी पार्टियां और हैं उनको भी साथ लेना था, थोड़ा अनुप्रिया पटेल को भी इज्जत देनी थी, निषाद जी को भी इज्जत देनी थी, सबको मिल गई इज्जत। अब सबको इकट्ठा करके एक मोर्चा बना। ये मोर्चा है भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व, लेकिन 99% बीजेपी ही है इसमें, 1% में ही सब इकट्ठे होंगे। तो बीजेपी UTTAR PRADEsh में कितनी ताकतवर है? बहन भाइयों, आज के दृष्टिकोण में आप देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी UTTAR PRADEsh में बहुत ताकतवर है, लेकिन एक जगह बीजेपी घिरी हुई है। कहाँ? पश्चिम UTTAR PRADEsh. और लास्ट जो नगरीय चुनाव हुए हैं इस बात के उदाहरण हैं। बीजेपी अभी जाट जाटों का फार्मूला खोज नहीं पा रही है कि उनसे कैसे निपटा जाए। ईस्ट यूपी में उन्होंने कॉम्बिनेशन तय कर लिया, सेंट्रल यूपी में भी तय कर लिया है, लेकिन वेस्टर्न UTTAR PRADEsh की उस पट्टी में अमरोहा से लेकर बागपत तक बीजेपी का मामला अभी थोड़ा फंसा हुआ है। कारण क्या है कि किसान और जाटों के बीच जो नाराजगी और जाटों मतों का बिखराव, ये हैंडल अगर बीजेपी कर ले गई तो फिर उसको चुनौती देना बहुत मुश्किल होगा। बीजेपी की ताकत भी यही है और बीजेपी के किले में एक प्रॉब्लम भी यही है। Samajwadi party के साथ क्या समस्या है? उसके जो अलाइज पार्टनर है ना, एक एक करके भाग रहे हैं। महान दल पहले निकला, ओम प्रकाश राजभर निकले, पार्टी के कई दिग्गज नेता साथ छोड़कर चले गए, और अभी तो चुनाव आने वाले हैं, कुछ और भी हो सकता है जाए। तो Samajwadi party को खुद को इंटैक्ट करना, इंडिया अलायंस में उसका कांग्रेस का साथ आना, आरएलडी का उसके साथ खड़े रहना, और आरएलडी के पीछे कौन खड़ा है, आज की तस्वीर आप लोगों ने देखी होगी, चंद्रशेखर आजाद, आजाद समाज पार्टी, भीम आर्मी।
यानी कि चंद्रशेखर और जयंत अब एक यूनिट हैं। उनके साथ कौन है? कांग्रेस है। और ये सब मिलकर कहाँ हैं? Samajwadi party के साथ अलायंस किए हैं। ये है UTTAR PRADESH में इंडिया अलायंस। अब साढ़े बारह परसेंट वोट के साथ mayawati भी खड़ी, उनकी ताकत को इग्नोर नहीं किया जा सकता। उनका एक हार्डकोर वोटर हर पार्लियामेंट्री सेगमेंट में है, उससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता। और पिछली बार जो उन्होंने रणनीति बनाई, bjp को तो जो मिला सो मिला, हाँ, सर्वाधिक डैमेज Samajwadi party हुई। इस बार भी mayawati का यही फार्मूला अपनाएंगी। परसों उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिल्कुल साफ साफ कह दिया, अकेले, न तुम न तुम, अकेले। तो बहन जी अकेले जाएंगी तो बट नेचुरल है कुछ सीटें तो जरूर जीतेंगी, लेकिन इस पर फ़ायदा और नुकसान किसका होगा इसका आकलन किया जा सकता है। तो आज हम चर्चा में कंपैरिजन करेंगे कि इंडिया अलायंस कितना राजनीतिक रूप से ताकतवर है और इंडिया अलायंस कितना ताकतवर है। 2019 और 2022 के बाद गंगा, यमुना, गोमती और सरयू में बहुत पानी बह चुका है। कुछ बयान सुनिए।
चाहे विकास से जुड़े विषय हों, चाहे अंत्योदय से जुड़े विषय हों, चाहे सुरक्षा से जुड़े विषय हों, सारे विषयों पर सरकारों ने बहुत अच्छा काम किया है और उससे प्रभावित होकर बहुत बड़ी संख्या में लोग भाजपा ज्वाइन कर रहे हैं, एनडीए का हिस्सा लोग बन रहे हैं। तो हम लोग सबका स्वागत कर रहे हैं और सबको साथ लेकर चलने का संकल्प भारतीय जनता पार्टी का है। modi जी का, माननीय प्रधानमंत्री जी का जो संकल्प है, सबका साथ और सबका विकास, उस एजेंडे को लेकर हम जनता के बीच में हैं।
आखिर कैसे विपक्ष की एकता बनते ही, जैसे ही इंडिया ने अपना स्वरूप लिया, तो इंडिया वाले गठबंधन से डर करके जहां जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है सब डरी हुई है। UTTAR PRADESH की सरकार भी डरी हुई है। 2024 में इंडिया ही जीतेगा, UTTAR PRADESH की सारी सीटें इंडिया गठबंधन ही जीतेगा, भाजपा हारेगी।
जो हमारा I N D I A India गठबंधन है, इस गठबंधन और उस गठबंधन की तुलना कर लिए जाए तो हमारे जो 26 दल हैं इसमें कुछ ही दल ऐसे हैं जिनकी लोकसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है और मैक्सिमम दल का प्रतिनिधित्व है। ऐसी स्थिति में अब इंडिया के मुकाबले एनडीए का कोई महत्व ही नहीं है।
तो।